आप सभी को मेरा नमस्कार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे देश भर में करोना के केसिस बढ़ रहे हैं देश के कोने कोने में हर राज्य में ओक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है दवाईयों की डिमांड बढ़ रही है वैक्सिन की डिमांड बढ़ रही है और जगे जगे इनकी कमी महसूस हो रही है पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में भी ऑक्सीजन की काफी ज्यादा अफरा तफरी मची हुई है कभी इस हॉस्पिटल में ऑक्सीजन की कमी हो गई, कभी उस हॉस्पिटल में ऑक्सीजन की कमी हो गई, इस हॉस्पिटल में दो घंटी की ऑक्सीजन बच गई मैंने खुद रात रात भर अस्पतालों में ऑक्सीजन का इंतिजाम कराने में गुजारी है कि कहीं किसी अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से कहीं मौत नहीं हो जाने चाहिए केंद्र सरकार हर राज्य को ऑक्सीजन का कोटा तै करती है देश भर में जितनी भी ऑक्सीजन बनती है केंद्र सरकार तै करती है कि इस राज्य को इतनी ऑक्सीजन मिलेगी इस रज्जे को इतनी oxygen मिलेगी अब दिल्ली को कितनी oxygen चाहिए दिल्ली सरकार ने अपना एक estimation लगाया जिसके हिसाब से दिल्ली को रोजाना 700 ton oxygen की जरूरत है केंदर सरकार ने हमारा कोटा कल तक 388 ton तै किया हुआ था ये कोटा कल शाम को बढ़ाके 480 ton कर दिया है केंदर सरकार ने इसके लिए हम केंदर सरकार के बहुत बहुत आभारी है हलांकि हमें और भी और भी काफी oxygen चाहिए लेकिन केंदर सरकार ने जितना भी बढ़ाया है उसके लिए हम उनका बहुत-बहुत शुक्रियादा करते हैं अब केंद्र सरकार ये भी तै करती है कि जो आपके कोटे की ऐक्सिजन है वो कौन सी कंपनी देगी जैसे दिल्ली में तो ऐक्सिजन बनती नहीं है दिल्ली की सारी ऑक्सिजन दिल्ली के दूसरे रजों से दिल्ली के बाहर के दूसरे रजों से आती है तो केंदर सरकार तै करती है कि फलाने रज्जे की ये कंपनी आपको इतने किलो ऑक्सिजन देगी फलाने रज्जे की ये कंपनी आपको इतने किलो ऑक्सिजन देगी ये जो कंपनियां जिन राज्यों में हैं, उन में से कुछ राज्यों की सरकारों ने उन कंपनियों से जो दिल्ली के कोटे की अक्सिजन आनी थी, वो भीजनी रोग दी. राज्यों ने कहा कि पहले हम अपने रज्जे में इस्तिमाल करेंगे दिल्ली का कोटा भी हम इस्तिमाल करेंगे दिल्ली के जो ट्रक हैं वो जानी नहीं देंगे लेकिन मैं केंद्र सरकार का और दिल्ली हाई कोट का शुक्री आदा करना जाता हूं पिछले दो-तीन दिन के अंदर उन्होंने हमारी बहुत मदद की है जिसकी वज़े से अब ऑक्सिजन दिल्ली पहुँचने लगी है जो जो दिक्कते आ रही थी हम लगातार पिछले दो दिन से एक-एक मिनिट टू मिनिट मैं खुद मनीश जी मैं हमारे सारे ओफिसर्ज केंद्र सरकार के लगातार संपर्क में थे पर सो रात को मुझे याद है जब जी टी बी हॉस्पिटल में वहां का ट्रक एक पडोसी रज्जे से चलना था पर वो चला नहीं जी टी बी ऑक्सीजन में आनी थी ऑक्सीजन तो एक केंद्रि मंत्री को हमने फोन किया और उन्होंने तुरंत वहां पे बात करके उस ट्रक को वहां से चुड़वाया हम लगातार संपर्क में हैं एक एक ट्रक को अस्पताल पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं हम सब लोग 24 घंटे काम कर रहे हैं सोई नहीं है हाई कोट और केंद्र सरकार से जो मदद हमें मिली है उसके लिए तहे दिल से हम उनका शुक्रियादा करना चाते हैं जो कोटा हमारा बढ़ाया गया है अभी ऑक्सीजन का उसमें उडिसा से काफी ऑक्सीजन आनी है तो बढ़े हुए कोटे की ऑक्सीजन को भी दिल्ली पहुँचने में कुछ दिन लग जाएंगे हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर हो सके तो हवाई जाज के जरीए उडिसा के से ऑक्सीजन लाई जा सके जब हमने लॉकडाउन लगाया था मैंने आपको बोला था कि ये छे दिन का जो लॉकडाउन है ये छे दिन हम आराम नी करने वाले हम 24 घंटे काम करेंगे इन 6 दिनों को हम इस्तेमाल करेंगे दिली के हेल्थ इंफ्रसेक्चर को और सुद्रड करने के लिए इन 6 दिनों में दिली में जो ऑक्सीजन की कमी है उसको ठीक करने के लिए दिली में जो बेड की कमी है उसको ठीक करने के लिए और हम 24 घंटे लगे हुए हैं दिली के हेल् भी कोशिश कर रहे हैं, एक और बात, यह बहुत बड़ी आपदा है, इस आपदा में अगर हम सारे लोग, हर्याना, पंजाब, तमिनाडू, गुजरात, पश्चिम, बंगाल, इसमें बट गए, तो भारत नहीं बचेगा, इस वक्त हमें एक दूसरे की मदद करनी है, हमें भा देश के लोग आज सभी नियूस चैनल पर देख रहे हैं कि दिल्ली में आने वाला ट्रक किसी और राज्ये ने रोग दिया, मध्यपर्देश में जाने वाला ट्रक भलाने राज्ये ने रोग दिया, यह तो ठीक नहीं है, लोग यह नहीं चाहते देश के लोग आज ये देखना चाते हैं कि दिल्ली ने किसी दूसरे राज्य की मदद कैसे करी उत्तर प्रदेश ने किसी राज्य की कैसे मदद की हम एक साथ मिलके आपदा से लड़ना है हमें तब ही वारत बजेगा अभी तो समय ये है कि उत्तर प्रदेश वाला दिल्ली की मदद करे दिल्ली वाला हर्याना की मदद करे हर्याना वाला बिहार की मदद करे बिहार वाला गुजरात की मदद करे हम सारे लोग अगर एक दूसरी की मदद करेंगे तब ही तो भारत बचेगा और अगर इतनी मुश्किल घड़ी में भी हम सारे एक दूसरे से लड़ने लग गए तो अगर भारत राज्यों में बढ़ गया इस समय तो फिर भारत को कौन बचाएगा मेरी सारी नागरिकों से अपील है सारी सरकारों से अपील है कि आईए मिलके एक होके लड़ते हैं अगर हम मिलके लड़े एक मुठी बनेगी हमारे सारे संसाधन मिलके एक साथ इस्तेमाल होंगे हमारी ताकत बढ़ेगी हमारी शक्ती बढ़ेगी और अगर हम बढ़ गए तो फिर कोई हमें नहीं बचा पाएगा मैं सभी राज्य सरकारों से कहना चाता हूँ कि दिल्ली का मुख्यमंत्री होने के नाते मेरे से जो बन पड़ेगा मेरे हाथ में जो होगा आप मुझसे मांगिये मैं दूँगा पूरे देश की मदद करेंगे अगर दिल्ली में हमारे पास ऑक्सीजन जरूरत से ज़्यादा होगी तो हम दूसरे राज्यों को ऑक्सीजन देंगे अगर हमारे पास किसी दवाई की ज़्यादा मात्रा होगी तो वो भी हम दूसरे राज्ये के साथ बाटेंगे और जब दिल्ली में करोना कम होगा और किसी दूसरे राज्य में डॉक्टर्स की जरूरत हुई हमाँ डॉक्टर्स भी भेजेंगे हम सभी भारतवासी हैं हम अपने देशवासियों की मदद करेंगे सभी राज्यों की मदद करेंगे क्योंकि ये बिमारी कोई बॉडर देखके नहीं फैलती मैं उमीद करता हूँ कि इसी भावना के साथ हम सभी मिलके एक साथ सारी सरकारें केंद्र सरकार, सारी रज्य सरकारें हम मिलके काम करेंगे एक भारत बनके काम करेंगे करोना को हराने के लिए हमें पूरी दुनिया के सामने दिखा देना है कि विश्व में सबसे जादा COVID cases भारत में होने के बावजूद कैसे भारत के लोगों ने, यहां की सरकारों ने मिलके कैसे इस आपदा से लड़ाई की, कैसे हमने सारा प्रबंदन किया भारत के लोग दुनिया को दिखा देंगे कि कैसे एक साथ मिलके इस खतरनाक बिमारी को हमने हराया जैहिन